हेलो एवरीवन, मेरे चैनल एक्ट natural में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ, जिसे लगाने से हमारी स्किन में बहुत ही अच्छी चमक आती है और हमारी स्किन में किसी भी प्रकार के दाग धब्बे को हटाने में मदद करती है। इसे बनाने के लिए मैंने एक कटोरी में कच्चा दूध ऐड कर लिया है, एक चम्मच। इसमें मैंने एक चम्मच कच्चा दूध ऐड कर लिया है। कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। कच्चे दूध को चेहरे पर लगाने से चेहरे पर निखार आता है। कच्चा दूध लगाने से हमारी स्किन में किसी भी प्रकार की अगर दाग धब्बे हैं तो उसे कम किया जा सकता है। ये हमारी स्किन पर क्लिनजिंग का भी काम करती है। और मैं इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल ले लिया है। अब मैं उसे अच्छे से उसमें कट करके उसमें मिलाऊँगी। vitamin E capsule पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी पाए जाते हैं। vitamin E capsule हमारी त्वचा पर लगाने से त्वचा के दाग धब्बे और झुर्रियों को ठीक किया जाता है। मैं उसमें मिला ली हूँ और अच्छे से अब उसमें मिक्स कर लूँगी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मैं इसमें पतंजलि का एलोवेरा मेरे पास है, अब मैं उसको इसमें हाफ tablespoon उसमें मिलाऊँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लें aloevera jel को दूध में और उसे बहुत ही अच्छे से देखिए मैंने इसमें मिला लिया है। एलोवेरा हमारी स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज हो करता है, जिससे ड्राइनेस जैसी समस्याएँ दूर होती हैं। कुछ हफ्तों तक अगर आप इसे लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपकी त्वचा और रंगत में भी बहुत अच्छा निखार आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लें इस तीनों चीज़ों को। इसे अपने चेहरे पर अच्छे से मसाज करें और 15 से 20 मिनट बाद इसे ठंडे पानी से धो।